नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा डेमन मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। शनि देव 24 जनवरी 2020 को अपना राशि परिवर्तन कर रहे हैं और यह अपने स्वयं राशि में आ रहे हैं। धनु राशि से निकलकर ये मकर राशि में प्रवेश करेंगे और अपनी स्वयं राशि में स्थित होने के कारण ये शश नामक राजयोग बना रहे हैं। यह शश नामक राजयोग 30 साल में एक बार बनता है, क्योंकि शनिदेव एक ऐसे ग्रह हैं जो बहुत ही स्लो स्पीड में चलते हैं, अर्थात एक ही राशि में वह ढाई वर्ष तक रहते हैं। ढाई वर्ष बाद यह अपना राशि परिवर्तन करते हैं, इसलिए 12 राशियों में इनको राशि परिवर्तन करने में 30 साल का समय लगता है और अपनी स्वयं की राशि में आने में इसे 30 साल का वर्ष लगता है दोस्तों। इसलिए शनि देव 30 सालों बाद यह राजयोग बना रहे हैं और यह राजयोग अलग-अलग राशियों पर क्या इफेक्ट डालेगा, इसकी विस्तृत जानकारी हम वीडियो के माध्यम से जानेंगे दोस्तों। वैदिक ज्योतिष में शनि ग्रह का बहुत ही बड़ा महत्व होता है। शनि को सूर्य पुत्र और नव ग्रह में सर्वश्रेष्ठ माना गया है। शनि के संबंध में अनेक गलत अवधारणाएं प्रचलित हैं, जिस वजह से शनि को अशुभ और दुख का कारक माना जाता है, लेकिन यह सही नहीं है। शनि शत्रु नहीं है बल्कि मित्र है। शनि मोक्ष देने वाला एकमात्र ग्रह है। शनि एक न्यायप्रिय ग्रह है जो हर प्राणी के साथ न्याय करता है, लेकिन जो लोग अनैतिक और गलत कार्य करते हैं तो उन्हें शन, शनि का दंड भी भोगना पड़ता है। शनि गोचर, शनि की महादशा और साढ़े साती के फलस्वरूप मनुष्य के जीवन में बड़े परिवर्तन होते हैं। हालांकि यह परिवर्तन सुखद और कष्टकारी दोनों ही प्रकार के हो सकते हैं। इसका फल मनुष्य के कर्म और राशि व कुंडली के शनि की चाल और स्थिति पर निर्भर करता है। विभिन्न भावों में शनि के गोचर से अलग-अलग फलों की प्राप्ति होती है दोस्तों। यदि आप vrushabh Rashi के जातक हैं तो शनि देव जब अपना राशि परिवर्तन करेंगे तब आपकी शनि की ढैया खत्म हो जाएगी। यह गोचर आपके लिए बहुत अधिक अच्छी स्थितियां उत्पन्न करेगा। हर तरफ से आपको लाभ की प्राप्ति होगी। अढ़ैया के कारण आपको पिछले कई समय से ग्रह कलेश, शत्रुओं में वृद्धि, व्यापार में चिंता, निजी जनों से आपको परेशानियों का सामना यदि करना पड़ रहा होगा तो उन सभी से आपको मुक्ति की प्राप्ति होगी। शनिदेव आपके धनु राशि को छोड़कर जब मकर राशि में अर्थात आपके नवम भाव में विराजित हो जाएंगे और अपने स्वयं राशि में स्थित हो जाएंगे तो भाग्य का आपको पूरा पूरा साथ मिलेगा। जिस भी कार्य में आप हाथ डालेंगे उसमें आपको उन्नति प्राप्त होगी। व्यापार से भी आपको लाभ की अच्छी स्थितियां उत्पन्न होगी। यदि आप नौकरी पेशा वाले जातक हैं तो आपको पदोन्नति के भी पूरे पूरे आपके योग बनेंगे, क्योंकि शनि देव आपके कर्म क्षेत्र के मालिक भी होते हैं दोस्तों, क्योंकि टेंथ हाउस आपके शनि देव का स्थान कहलाता है। इसलिए इस गोचर के अंतराल व्यापार से तो आपको बहुत अधिक अच्छी स्थितियां उत्पन्न होगी, लेकिन उसके लिए आपको कड़ी मेहनत करने की आवश्यकता होगी। यदि आप अपने पूर्ण आत्मविश्वास के साथ पूरी मेहनत और लगन के साथ अपने कार्य करेंगे तो आपको बहुत अधिक शुभ की परिणाम आपके जीवन में प्राप्त होंगे। आर्थिक तंगी से यदि आप परेशान हैं तो आपको बहुत अधिक निजात प्राप्त होगा। माता लक्ष्मी की भी आपके ऊपर अपार कृपा बरसेगी। शनिदेव आपके जीवन में कुछ ना कुछ तो बदलाव अवश्य लेकर आएँगे। वह बदलाव आपके जीवन के लिए शुभ ही होगा, क्योंकि शनि का यह गोचर आपके नवम भाव में हो रहा है, जो कि बहुत अधिक अच्छा है दोस्तों। शनि देव की तीन दृष्टियाँ होती है, तीसरी दृष्टि, सातवीं दृष्टि और दसवीं दृष्टि। दोस्तों, आपकी तीसरी दृष्टि आपके इलेवेंथ हाउस पे पड़ रही है, जो कि लक्ष्मी स्थान कहलाता है, जो कि इच्छा पूर्ति का घर भी माना जाता है। यदि आप vrushabh Rashi के जातक हैं तो इस गोचर के अंतराल आपकी असीम इच्छा वह पूरी होने के योग होंगे, जिससे के लिए आप बहुत अधिक मेहनत कर रहे हैं और आप अपने जीवन में चाहते हैं कि वह मेरी इच्छा पूरी हो जाए, तो वह इच्छा आपकी अवश्य होगी, चाहे वह शादी से रिलेटेड हो, आपके व्यापार से रिलेटेड हो, या फिर आपकी पढ़ाई से रिलेटेड हो, या फिर आपके करियर को लेकर आप चिंतित है, तो वह आपकी समस्त चिंताएँ आपकी दूर होगी इस गोचर के अंतराल। दोस्तों, शनि की सातवीं दृष्टि आपके थर्ड हाउस पे पड़ रही है, जो कि पराक्रम का घर होता है, जिससे आपको यह सिद्ध होता है कि आपके आत्मविश्वास में भी इस समय वृद्धि होगी। आप पूरी मेहनत और लगन के साथ काम करेंगे दोस्तों, जिसमें आपको अच्छे अवसर भी प्राप्त होंगे आपके जीवन में और आप सक्सेस भी होंगे। छोटे भाई बहनों से भी आपके अच्छे संबंध इस समय बनेंगे दोस्तों। शनि की दसवीं दृष्टि आपके छठे भाव पे पड़ रही है, जिससे शत्रु पक्ष भी आपके ऊपर हावी नहीं हो पाएगा, शत्रुओं पर आप विजय प्राप्त कर पाएँगे दोस्तों। यदि आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं इस समय, तो आपके सिलेक्शन के भी पूरे पूरे योग बनेंगे, क्योंकि छठा हाउस हमारे कंपटीशन को सक्सेस दिलाने वाला होता है और शनि की दृष्टि वहाँ पर पड़ रही है, जिससे यही सिद्ध होता है कि आपके सक्सेस, सक्सेस के पूरे पूरे योग बनेंगे। लेकिन आलस्य को आपको त्यागना होगा, तभी आप मेहनत के साथ पूरे आत्मविश्वास के साथ कार्य करेंगे तो उसमें आपको अच्छे लाभ प्राप्त होंगे दोस्तों। पैसों की भी तंगी आपके जीवन में नहीं रहेगी इस समय। ऑफिस में भी आपके उच्च अधिकारियों से यदि आप संबंध अच्छे बनाकर रखेंगे तो आपकी प्र-, काम की प्रशंसा भी इस समय बहुत अधिक होगी। लेकिन आप अपनी वाणी पर थोड़ी पर थोड़ा संयम रखेंगे तो आपके जीवन के लिए अच्छा रहेगा, क्योंकि शनि एक अलगाववादी ग्रह होते हैं, जिससे इस समय आपकी वाणी थोड़ी उग्र हो सकती है। बड़े भाई बहनों के साथ आपके जमीन के मामले को लेकर कोई विवाद हो सकता है, पैतृक संपत्ति को लेकर आपके कोई विवाद हो सकता है, इसलिए यदि आप पहले से सतर्क रहेंगे तो ऐसा विवाद आप अपने जीवन में उत्पन्न होने ही नहीं देंगे। माता-पिता के साथ भी आपके थोड़े वाद विवाद इस समय हो सकते हैं, इसलिए आप पहले से ही सतर्क रहे। जीवन साथी के साथ आप अपना अच्छा समय इस समय व्यतीत करेंगे दोस्तों।
अर्थात vrushabh Rashi वाले जातकों के लिए शनि का यह गोचर बहुत अधिक अच्छी स्थितियाँ उत्पन्न करेगा, उनका भाग्य अवश्य पलटेगा इस समय दोस्तों। लेकिन यही शनि यदि आपकी जन्मपत्रिका के अंतर्गत मारक हो जाएँगे, नीच के हो जाएँगे, सूर्य से अस्त हो जाएँगे, तो फिर आपको जीवन में बहुत अधिक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। उसके लिए आप घबराए नहीं। यदि आप शनि देव से रिलेटेड छोटे छोटे उपाय अपने जीवन में अपनाएँगे तो शनि से आप शुभ फलों की प्राप्ति भी कर सकते हैं। शनि देव को प्रसन्न करने के लिए आप शनि देव के बीज मंत्रों का जाप करें, जो कि ओम शम शनिश्चराय नमः होता है। शनि देव के बीज मंत्रों का जाप आप सायंकाल करें और एक माला यदि आप रोज जाप करेंगे तो इससे भी शनिदेव बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं दोस्तों। इसके अलावा आप पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाएँगे और पीपल के पेड़ की परिक्रमा करेंगे पाँच बार या ग्यारह बार, तो उससे भी शनिदेव बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। इसके अलावा आप हनुमान जी के मंदिर में जाकर उनकी पूजा आराधना करेंगे, हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे तो उससे भी शनिदेव बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। और आप दीन दुखियों की यदि मदद करेंगे, दान करेंगे समय समय पर, तो उससे भी शनिदेव बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। यदि आपकी जन्मपत्रिका के अंतर्गत शनिदेव मारक ग्रह हैं, अर्थात बुरे ग्रह हैं, तो आप काली व नीली वस्तुओं का दान करें। शनिदेव के मंदिर में जाकर दीन दुखियों को यदि आप दान करेंगे समय समय पर, तो आपके जीवन में शनि से कुप्रभाव को झेलना आपको नहीं पड़ेगा। यह तभी करें जब शनिदेव आपकी जन्मपत्रिका के अंतर्गत मारक हो। यदि वह शुभ है, अच्छे हैं, तो आप दान कभी भी नहीं करें। यदि शनिदेव आपकी जन्मपत्रिका के अंतर्गत शुभ है लेकिन उनकी डिग्री कम है, तो उस स्थिति में आप शनि का शुभ रत्न नीलम भी धारण कर सकते हैं। लेकिन नीलम धारण करने से पहले आप कुंडली का विचार अवश्य करवाएँ। कभी भी ऐसा नहीं है कि हमें vrushabh Rashi है या फिर हमारी मकर राशि है, कुंभ राशि है तो हमें नीलम धारण करना है, ऐसा नहीं होता है। आप कुंडली का विचार अवश्य करवाएँ तभी आप नीलम धारण करें दोस्तों, क्योंकि रत्नों से यदि हमें पॉजिटिव रिजल्ट प्राप्त होते हैं तो नेगेटिव रिजल्ट भी प्राप्त हो जाते हैं जब हम गलत रत्न धारण करते हैं दोस्तों। इसलिए रत्नों के प्रति आप बहुत अधिक सतर्क रहें और दान करते समय भी। ये दो चीजें ऐसी है जिससे हमें नेगेटिव रिजल्ट भी प्राप्त हो सकते हैं, लेकिन मंत्रों का उच्चारण ऐसा होता है जिससे हमेशा पॉजिटिव रिजल्ट ही प्राप्त होते हैं दोस्तों। I hope आपको मेरा ये वीडियो बहुत अधिक अच्छा लगा होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो इसे आप लाइक जरूर करें और दूसरों के साथ भी इसे शेयर अवश्य करें दोस्तों, और अपने सुझाव कमेंट्स के द्वारा मुझे जरूर बताएँ दोस्तों, ताकि आने वाला नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए बहुत अधिक बेटर से बेटर ला सकूं। और इस चैनल से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करके जरूर रखें ताकि आने वाला नेक्स्ट वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच पाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye.